समाज में बांझ होना एक अभिशाप हुआ करता था। किसी माँ को औलाद नहीं पैदा होती थी तो उसे अपना पूरा जीवन व्यर्थ लगता था। लेकिन धीरे धीरे एक शब्द हमारी वैज्ञानिक संस्कृति से प्रचलित हुआ आईवीएफ यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसमें इन विट्रो का मतलब है आउटसाइड द बॉडी. जब शरीर के बाहर कोई निषेचन किया जाता है और उसे फिर से माँ के गर्भ में स्थापित भ्रूण के रूप में किया जाता है तो जो बच्चा तैयार होता है उसे आईवीएफ बेबी कहते हैं। लेकिन एक बात जिसके लिए मैंने यह छोटा सा वीडियो बनाया है कि आईवीएफ एक कृत्रिम तरीका है, क्योंकि प्राकृतिक चयन के नियम में स्वतः ही हर महीने एक अंडा माँ के गर्भ में आता है और प्राकृतिक रूप से पुरुष के शुक्राणु यदि उसे उपलब्ध होते हैं तो उन एक बार में निकलने वाले 30 करोड़ शुक्राणु में से एक किसी शुक्राणु का वो चयन करके बच्चा पैदा करता है। ऐसे में प्राकृतिक रूप से चयनित बच्चा और कृत्रिम तरीके से गर्भाधान के माध्यम से बच्चा पैदा करना आईवीएफ तकनीक से, जिसमें शुक्राणु भी कृत्रिम तरीके से चयनित होते हैं, जो अंडा तैयार किया जाता है वो भी कृत्रिम रूप से किया जाता है, तो क्या इस विधि से औरत के शरीर के साथ खिलवाड़ नहीं हो रहा है? आइए इसे ही जानते हैं यूट्यूब पर मेरे आईवीएफ प्रोग्राम में।